बच्चों, आज हम सीखेंगे सरल तरीके से 100 तक का पहाड़ा बनाना। इसके लिए आपको 10 तक का पहाड़ा जानना आवश्यक है। आगे की पहाड़ा सीखने के लिए इस वीडियो को आप अंत तक देखिए और इसमें दिए गए अभ्यास को पूरा करेंगे। उदाहरण के लिए हम तिरसठ का पहाड़ा बनाते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक लाइन खींचना होगा, फिर छः का पहाड़ा लिखेंगे, उसके बाद तीन का पहाड़ा लिखेंगे। यहाँ छः और तीन का पहाड़ा इसलिए लिखे हैं क्योंकि यह दोनों अंक दी गई संख्या में शामिल है और इसी के आधार पे तिरसठ का पहाड़ा बनेगा। तो अब इकाई के पहाड़ा अर्थात तीन के पहाड़ा पे ध्यान देते हुए यह आगे की पहाड़ा बनाते हैं। तीन एकम तीन, यह एक अंक की संख्या है, तो हम इसे इस तरफ ले आएंगे और लिखेंगे तथा इसके पहले छः एकम छः को लिख देंगे तो बन जाएगा तिरसठ एकम तिरसठ। इसके बाद तीन दूनी छः भी एक अंक की संख्या है, तो इसे हम इस तरफ लिखेंगे और उसके पहले लिखेंगे बारह को। तीन तिया नौ भी एक अंक की संख्या है, तो इसे हम इस तरफ लिखेंगे और उनके पहले लिखेंगे अट्ठारह को। देखिए अट्ठारह को हम इस तरफ ला दिए और लिख दिए। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, यह दो अंक की संख्या है। जब दो अंक की संख्या हो जाएगी तो नियम थोड़ा बदलेगा। यहाँ इकाई के दो को हम इस तरफ लिखेंगे और दहाई को 24 के साथ जोड़ेंगे तो 24 और एक हो जाएगा 25। 25 को हम इस तरफ लिखेंगे। इसमें इकाई 5 है तो 5 को यहाँ लिखेंगे और दहाई 1 को 30 के साथ जोड़ेंगे तो 30 एक हो जाएगा 31। 31 को 5 के पहले लिख दिए। अब यह प्रक्रिया आगे जारी रहेगी। इकाई का 8 इस तरफ आएगा और एक 36 के साथ जुड़ जाएगा तो बन जाएगा 37 और इस 37 को 8 के पहले लिखेंगे। इसका इकाई का एक भी यहाँ पे आएगा और दो को जोड़ेंगे बयालीस के साथ तो बयालीस और दो हो जाएगा चवालीस और चवालीस को हम इस तरफ लाके लिख देंगे। ठीक इसी प्रकार इनका इकाई इस तरफ और दो जुड़ जाएगा 48 के साथ तो 48 और दो कितना होगा 50। तो इस 50 को हम यहाँ पे लिखेंगे।
इकाई यहाँ आ जाएगा और दहाई चौवन के साथ जुड़ जाएगा तो चौवन और दो हो जाएगा छप्पन और छप्पन को हम जो लिख दिए सात के पहले। ठीक इसी प्रकार शून्य को हम इस तरफ लिखेंगे और तीन जुड़ जाएगा साठ के साथ तो साठ और तीन हो जाएगा तिरसठ। इस प्रकार आप देखिए कि तिरसठ का पहाड़ा तैयार हो गया। आप दो अंक की संख्या का पहाड़ा इस विधि से बना सकते हैं। एक उदाहरण और देखते हैं। अब हम सैंतीस का पहाड़ा बनाएंगे। नियम उसी प्रकार रहेगा। पहले लाइन खींचेंगे, फिर तीन का पहाड़ा लिखेंगे, उसके बाद सात का पहाड़ा लिखेंगे। अब यहाँ पे सात एक अंक है तो इसको इस तरफ लिखेंगे और उसके पहले लिखेंगे तीन को। सात दूनी चौदह दो अंक की संख्या है तो हम इसको इस तरफ लिखेंगे और एक को छह के साथ जोड़ेंगे तो बन जाएगा सात, ये हो गया चौहत्तर। इकाई के एक इस तरफ आएगा और दो जुड़ेगा नौ के साथ तो नौ दो हो जाएगा ग्यारह, तो मिल गए तो बन गया एक सौ ग्यारह। इसी प्रकार आठ इस तरफ आएगा, दो जुड़ेगा बारह के साथ, बारह दो चौदह, फिर पांच आएगा इस तरफ, फिर तीन आएगा इस तरफ, पंद्रह तीन अट्ठारह, दो को इस तरफ लिखेंगे, चार जुड़ेगा अट्ठारह के साथ तो बन गया बाईस। इसके बाद नौ इस तरफ आएगा, चार जुड़ेगा इक्कीस के साथ, इक्कीस चार हो जाएगा पच्चीस। इसके बाद छः इस तरफ होगा, पाँच और चौबीस हो जाएगा उनतीस और उनतीस को लिखेंगे इस तरफ। फिर इकाई का तीन इस तरफ आएगा और छह जुड़ जाएगा सत्ताईस के साथ तो सत्ताईस और छह हो जाएगा तैंतीस। इसके बाद शून्य इस तरफ आएगा और सात और तीस हो जाएगा सैंतीस और सैंतीस को इस तरफ लिख देंगे। तो देखिए कितने सरल विधि से सैंतीस का पहाड़ा भी तैयार हो गया। तो अब आप इस विधि से दस से निन्यानवे तक का पहाड़ा को बना के देखिए और सौ का पहाड़ा तो आसान ही है। तो इसके लिए आपको कक्षा कार्य करना होगा। इन संख्याओं को आप पहले पहाड़ा बनाइए, उसके बाद बनी हुई पहाड़ा को अपने पहाड़ा की किताब से चेक कीजिएगा। इसके बाद यह होमवर्क है और यह होमवर्क आपको नौ दिन के लिए दिया गया है, जिसमें अलग-अलग दिन आपको अलग-अलग अंक या संख्या के पहाड़ा बनाना है। जैसे पहले दिन आपको 11 से 20, दूसरे दिन 21 से 30, तीसरे दिन 31 से 40, ऐसे करते हुए आपको 9 दिन में 100 तक के पहाड़ा बनाना है। और जब मुझे विश्वास है कि जब आप ये पूरा अभ्यास कर लेंगे तो निश्चित तौर पे आपको सफलता मिलेगी। तो बच्चों, मैं आपको अपने अगले वीडियो में मुलाकात करूंगा। तब तक आप पहाड़ा बनाने का अभ्यास कीजिए।